दोस्तों गुड इवनिंग, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vikas GK classes पर। 8 january 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर की क्लास में स्वागत है आपका। दोस्तों आज हम 8 january 2024 के टॉप 10 क्वेश्चन करेंगे और साथ में मैं आपको स्टैटिक जीके भी करवाऊंगा। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया गया। तो राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया गया, कब मनाया गया दोस्तों? 5 जनवरी को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय पक्षी दिवस की थीम क्या थी? थीम थी राइट टू फाइट, लड़ाई का अधिकार। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस देश में माउंट लेबोटोबी लाकी लाकी ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ है? तो किस देश में हुआ है? इंडोनेशिया में ये विस्फोट हुआ है। प्रमुख ज्वालामुखी देखो दोस्तों, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी माउंट कोटोपैक्सी है। कहाँ पे है? इक्वाडोर में। वो देश कौन सा है, वो कौन सा महाद्वीप है जहाँ एक भी ज्वालामुखी नहीं है? कौन सा महाद्वीप है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं? स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। फिर बताओ, इटली में, इटली में लिपरी द्वीप पर, इटली में एटना ज्वालामुखी है। सिसिली द्वीप पर विसुवियस ज्वालामुखी है। फिर बताओ, भारत में एक सक्रिय ज्वालामुखी है। भारत में सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप पर बैरन ज्वालामुखी है। अंडमान निकोबार में ये है। आगे बताओ, किलायू ज्वालामुखी, मोनालोसा ज्वालामुखी ये कहाँ है? यूएसए में हवाई द्वीप पर किलाऊ ज्वालामुखी और मोनालोआ, मोनालोआ ज्वालामुखी। काकरातोआ ज्वालामुखी, माउंट मेरापी, माउंट सिन-, सिनाबंग, सेमेरू ज्वालामुखी ये कहाँ है? ये इंडोनेशिया में। ज्वालामुखी में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस निकलती है? जल वाष्प गैस निकलती है। आगे देखिए, रिंग ऑफ फायर किस महासागर में स्थित है? रिंग ऑफ फायर महासागर में, प्रशांत महासागर में स्थित है। पृथ्वी का वॉल्व या पृथ्वी का सुरक्षा वॉल्व किसे कहते हैं? ज्वालामुखी को पृथ्वी का सुरक्षा वॉल्व कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य के काला नूनिया चावल को जीआई टैग मिला है? किस राज्य के काला नूनिया चावल को मिला है? वेस्ट बंगाल, पश्चिमी बंगाल के चावल को काला जीआई टैग मिला है। पश्चिमी बंगाल के कुछ अन्य टैग देखते हैं दोस्तों।
सुंदरबन शहद, यह शहद मोली समुदाय द्वारा सुंदरबन जंगल में एकत्रित किया गया था। इसे गोवन ब्रांड के नाम से बेचा जाता है। काले नूनिया चावल को प्रिंस ऑफ राइस भी कहा जाता है और इसकी खेती राज्य के जलपाईगुड़ी जिले में की जाती है। कड़ियाल साड़ी, टेंगेल और गोरेड ये साड़ियाँ हैं, इनको भी जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एथलीट फुट एथलीट फुटवियर निर्माता एडिडास चीन के बाद एशिया में अपना पहला वैश्विक क्षमता केंद्र कहाँ स्थापित करेगा? एडिडास कहाँ स्थापित करेगा? चेन्नई तमिलनाडु में ये अपना वैश्विक पहला केंद्र स्थापित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने प्रेरणा एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम कहाँ से शुरू किया है? ये कहाँ से शुरू किया है? ये किया है गुजरात से। गुजरात 2023 में क्यों चर्चा में रहा था, वो एक ही जगह एक ही क्लास में हम आज रिवीजन करते हैं। भारत की पहली सिक्स लेन स्टील स्लेगन आधारित सड़क का निर्माण कहाँ हुआ था? ये हुआ था सूरत में। दूसरा है, देश का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन बनकर तैयार हुआ था, कहाँ बन के तैयार हुआ था? अहमदाबाद में। यूनेस्को की अमृत सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल है गुजरात का गरबा नृत्य। बयासीवां सड़क भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ था? गांधीनगर गुजरात में। नेक्स्ट देखिए, ग्लोबल ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन कहाँ हुआ था? अहमदाबाद गुजरात में। एक माह में six M M T six M M T cargo संभालने वाला देश का पहला बंदरगाह कौन बना था? मंदरा या मुंद्रा बंदरगाह बना था। आगे देखिए, भारत की सबसे बड़ी शीत तेल उत्पादन सेवा किस राज्य में खोली जाएगी? गुजरात में खोली जाएगी। छठा भारतीय सम्मेलन और एक्सपो गुजरात कहाँ हुआ? ये गुजरात गुजरात के अहमदाबाद में हुआ। और देश का पहला नैनो लिक्विड डीएपी प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया? गांधीनगर गुजरात में किया गया। फिर बताइए, U N W two U N W T O ने गुजरात के किस जिले में घोड़ो गांव को सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ पर्यटन का गांव का पुरस्कार दिया? गुजरात में खंबात की खाड़ी में वेनेडियम धातु की खोज की गई। उत्सर्जन व्यापार योजना लागू करने वाला देश का दूसरा शहर बना अहमदाबाद। पारंपरिक चिकित्सा पर पहले वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? गांधीनगर में हुआ था। फिर देखिए, डब्ल्यू एच ओ ने global centre for traditional medicine की स्थापना की, कहाँ की थी? जामनगर में कांडला पोर्ट पर की थी। और कांडला पोर्ट का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट कर दिया गया है। यह भारत का पहला निर्यात संरक्षक जोन है। आगे देखिए, भारत का पहला स्वदेशी परमाणु रिएक्टर का संचालन कहाँ हुआ था? गुजरात के Kakrapar nuclear thermal power plant के नाम से जाना जाता है, वहाँ पे हुआ था ये। आगे देखिए, किस देश ने किस किस राज्य में देश के पहले सहकारी संचालित सैनिक स्कूल की नींव रखी गई? गुजरात के मेहसाणा में रखी गई। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की बीमा बीमा राशि को पाँच लाख से दस लाख बढ़ाकर किस सरकार ने घोषणा की है? गुजरात सरकार ने। अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना कहाँ शुरू हुई है? ये गुजरात में शुरू हुई है। आगे देखिए, देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट का कहाँ स्थापित की गई थी? ये गुजरात के मेहसाणा जिले में स्थापित की थी की गई थी। विश्व का सबसे बड़ा कार्यालय भवन भारत के किस राज्य में स्थापित किया गया था? गुजरात के सूरत में स्थापित किया गया था। गुजरात के मंतानी पछेड़ी को जीआई टैग मिला था, एक प्राचीन वस्त्र कला है। और आगे है, देश का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट कहाँ बनेगा? गुजरात के अहमदाबाद के धोलेरा गांव में बनेगा। नेक्स्ट देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज कहाँ भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाएगी? गुजरात के हजीरा में रिलायंस बनाएगी। आगे देखिए, भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव गुजरात का मोढेरा गांव है। सेमीकंडक्टर पॉलिसी को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? गुजरात बना था। बालिका पंचायत का सफल आयोजन गुजरात के कुनरिया गांव में किया गया था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना। दोस्तों आगे देखिए, गुजरात से संबंधित 2023 के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास किया था? भावनगर गुजरात में। Rail rail university Vadodara, Goth Shakti university, इस रेल यूनिवर्सिटी वडोदरा का नाम गोथ शक्ति यूनिवर्सिटी कर दिया गया है। गुजरात के लोथल में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय बनेगा। नेक्स्ट है, पीएम मोदी ने देश का पहला भूकंप स्मारक उद्घाटन, देश का पहला भूकंप स्मारक उद्घाटन स्मृति वन का उद्घाटन कहाँ किया था? गुजरात के भुज में। भारत के पहले portable solar roof top system का उद्घाटन कहाँ किया गया था? गुजरात के गांधीनगर में किया गया था। और नेक्स्ट है, भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूधवाणी का उद्घाटन कहाँ किया गया था? गुजरात में। देश का पहला इलेक्ट्रिक सिटी बना था केवड़िया, गुजरात में।
नेक्स्ट देखिए, केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। तो दोस्तों 2023 में जनवरी से दिसंबर तक गुजरात जहाँ जहाँ चर्चा में रहा था वहाँ मैंने एक वीडियो में आपको क्लियर करवा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में अट्ठावनवां अखिल भारतीय डीजीपी आईजीपी वार्षिक सम्मेलन कहाँ हुआ? ये कहाँ हुआ था? ये हुआ था दोस्तों राजस्थान के जयपुर में इसका आयोजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रमुख सम्मेलन, एक बार प्रमुख सम्मेलन भी रिवीजन करते हैं दोस्तों। विश्व विश्व मसाला कांग्रेस चौदहवां संस्करण कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन ये कहाँ हुआ? नई दिल्ली में, भारत में ये पहली बार हो रहा था, हो रहा है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है दोस्तों। पहली हल्दी सम्मेलन कहाँ हुआ था? मुंबई में। और हल्दी सम्मेलन को बता के याद आ गया कि भारत ने आधिकारिक रूप भारत ने आधिकारिक तौर पर हल्दी बोर्ड की स्थापना भी की है। ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई में हुआ था। वर्ल्ड हेल्थ समिट का आयोजन कहाँ हुआ? जर्मनी के बर्लिन में हुआ था। नेक्स्ट देखिए, विश्व बैंक समिति, विश्व बैंक समिति की 108वीं बैठक कहाँ हुई थी? मोरक्को देश के मराकेश में हुई थी। आईओसी का 141वां सत्र भारत के मुंबई में हुआ था। भारत भारत में सत्ताईसवें विश्व संगठन भारत भारत में सत्ताईसवें विश्व सड़क कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ हुआ था? प्राग के चेक रिपब्लिक में हुआ था। भारत किस स्थान पर पहली बार पाटा ट्रेवल मार्ट 2023 की मेजबानी करेगा? नई दिल्ली में मेजबानी करेगा। पाटा का मतलब होता है दोस्तों Pacific Asian travel association. Next है कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन का 19वां संस्करण कहाँ हुआ था? ये हुआ था सिक्किम में। 2023 के टोटल 10 संस्करण मैंने जो परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट थे वो आपको रिवीजन कराए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में सेबी के नए कार्यकारी निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? जी राम मोहन राव को सेबी का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। मनोज यादव कौन है दोस्तों? एमपी के अभी नए सीएम बने थे। मनोज यादव नहीं, मोहन यादव बने थे एमपी के सीएम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस देश में भारत को 100 वर्षों में 10,000 मेगावाट बिजली का निर्यात, 10 वर्षों में 10,000 मेगावाट बिजली का निर्यात करने के लिए समझौता किया है? किसने किया है? भारत को 10 वर्षों में 10,000 मेगावाट बिजली देने का समझौता नेपाल ने किया है। नेपाल भारत को 10 वर्षों में 10,000 मेगावाट बिजली देगा। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में विदेश मंत्रालय के आधिकारिक प्रवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? अरिंदम बागची को नियुक्त किया गया है दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में क्रिकेट इतिहास का सबसे कम समय में पूरा होने वाले टेस्ट की विजेता टीम कौन सी रही है? टेस्ट की विजेता टीम रही है भारत। इंडिया टेस्ट मैच को सबसे कम समय में जीत चुकी है दोस्तों। आज के लिए इतना ही दोस्तों। आज का सवाल है, हाल ही में राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया गया? इस प्रश्न का उत्तर आप मुझे कमेंट में देना दोस्तों। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।